लेटेस्ट अपडेट्स के लिए अल्ट्रा चैनल्स को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।
नीलिमा, क्या सोच रही हो?
जिंदगी कितने रंग बदलती है। तब जीती थी तो जीने की तमन्ना नहीं थी, हंसी आती भी थी तो आंसुओं में डूबी हुई। कोई खुशी, कोई ख्वाहिश, कोई अरमान दिल में था ही नहीं। और आज जैसे दिल तमन्नाओं का सागर बन गया हो। तुम्हारा साथ, तुम्हारा प्यार, तुम्हारी पूजा, मन करता है अपना सब कुछ निछावर कर दूं तुम पे।
यह खूबी सिर्फ प्यार में होती है नीलिमा। सच्चा प्यार जिसके डोर में बंद कर दो अजनबी सारी जिंदगी एक साथ गुजार देते हैं।
लेकिन मुझे डर लगता है विजय, ये खुशी मुझसे छिन ना जाए। जमाने के जालिम हाथ हमारे प्यार की डोर को तोड़ ना दे।
तुम्हारे दिल में उठने वाले इस डर को मैं आज ही दूर कर दूंगा। आज के बाद दुनिया हमें विजय और नीलिमा नहीं, पति और पत्नी कहेंगे।
विजय,
मैं शादी का इंतजाम करके आता हूं।
क्या कहा? अन्नू ने नींद की गोलियां खा ली? मैं अभी आता हूं। अन्नू, डॉक्टर, कैसी है मेरी बेटी?
भगवान का लाख लाख शुक्र है कि मैं वक्त पर आ गया, वरना बचने की कोई उम्मीद नहीं थी।
Thank you. अन्नू, ये तूने क्या किया? ये भी नहीं सोचा कि अगर तुझे कुछ हो जाता तो तेरा डैडी तो जीते जी मर जाता।
सॉरी डैडी, विजय की यादों ने मुझे सब कुछ भुला दिया।
अन्नू,
मत रोइए डैडी, मत रोइए। मैं दोबारा ऐसा नहीं करूंगी, आपकी कसम, ऐसा नहीं करूंगी, कभी नहीं करूंगी।
अन्नू के दिलो दिमाग पर विजय अभी तक बुरी तरह से छाया हुआ है। अब देखो ना, आज ही जो कुछ उसने किया उसे साफ जाहिर है कि उसे जीने का मोह नहीं। वो कभी भी कुछ भी कर सकती है।
हाँ ठीक कहते हो यश। मुझे देखो, क्या सोचा था और क्या हो गया। जायदाद से बेदखल करने की धमकी दी तो उल्टा मेरे ही मुंह पे तमाचा मार के चला गया।
वो तो हमेशा से बागी और जिद्दी किस्म का लड़का है। एक बार जो कहता है वो ही करता है। आपको उसके बारे में पहले से ही सोचना चाहिए था। अब आप अकेले अपनी दौलत संभालिए।
दौलत, यश, इस बात का एक हल हो सकता है,
क्या
उस लड़की को विजय की जिंदगी से हटा दिया जाए।
क्या कह रहे हो तुम?
हाँ हाँ यश, ऐसी लड़कियां पैसों की लालची होती हैं। उसे जितना पैसा चाहिए मुझसे ले लो, लेकिन मुझे मेरा बेटा चाहिए यश, और अनु की जिंदगी।
क्या मैं अंदर आ सकता हूं?
आप आइए, आइए ना, बड़े अच्छे वक्त पर आए हैं आप। आज मेरी जिंदगी का सबसे शुभ दिन है। आज मेरी शादी होने वाली है, मेरा घर बसने वाला है।
मैं इसी के बारे में बात करने आया हूं।
इस बारे में
विजय के पिताजी ने मुझे भेजा है।
क्यों?
उन्होंने ये ब्लैंक चेक दिया है, इसमें जितनी चाहे रकम भर लो और विजय को छोड़ दो।
वो बैंक इस दुनिया में नहीं बना जो प्यार की कीमत का चेक कैश करा सके।
लेकिन तुम्हारा प्यार विजय की जिंदगी को बर्बाद कर देगा, ये नहीं सोचा तुमने?
पुजारी का प्यार पत्थर को परमात्मा बना देता है, इश्क बुत को खुदा का दर्जा देता है।
ये सब किताबी बातें हैं। असलियत यह है कि तुम एक वैश्या हो। तन बेचना तुम्हारी आदत बन चुकी है।
मजबूरी ने मेरा तन जरूर बेचा है, लेकिन मन का हकदार मेरी जिंदगी में पहली बार आया है और उससे मुझे मौत के सिवाय कोई जुदा नहीं कर सकता। अब आप जा सकते हैं।
मौत विजय की भी हो सकती है।
वकील साहब,
विजय की पत्नी बनने के बाद अगर किसी ने विजय से कहा कि वो तुम्हें खरीद चुका है, तुम्हारे साथ रात बिता चुका है, तुम्हारे शरीर के एक एक तिल को जानता है, तो क्या विजय उस आदमी का खून करके फांसी पर नहीं चढ़ जाएगा?
आप अपनी दलीलों से मुझे डराने की कोशिश करते हैं। आप वही है ना जिसने पुलिस स्टेशन में मुझसे उस दिन कहा था, लड़की ये धंधा छोड़ दो और शराफत की जिंदगी बिताओ। और आज जब मैं अपनी जिंदगी के शानदार मोड़ पर खड़ी हूँ, आप मुझे कीचड़ में फिर से ढकेल आए हैं। क्यों? आप क्यों नहीं चाहते मेरी जिंदगी संवर जाए? क्यों? क्यों?
क्योंकि उस दिन पुलिस स्टेशन में तुम्हें मशवरा देने वाला एक इंसान था, आज तुम्हारे पास एक बेटी का कमजोर बाप आया है।
मेरी बेटी विजय से प्यार करती है, दोनों की शादी तय हो चुकी है। अगर उसे विजय न मिला तो मुझे डर है वो जी ना सकेगी।
आज मेरा बाप होता तो वही करता जो आप अपनी बेटी के लिए कर रहे हैं। मेरा कोई नहीं है। आप नहीं जानते जब कोई नहीं होता है तो क्या होता है। आपने जिंदगी का सूनापन नहीं देखा। आप प्यार के लिए तरसे नहीं, किसी के लिए आंसू नहीं बहाए आपने।
तुम्हें क्या पता कि कितने आंसू के सैलाब पिए हैं मैंने। मेरी अपनी सगी बेटी बचपन में मुझसे बिछड़ गई।
डैडी ने बताया होगा या फिर इशारे से बताया होगा। आप कसम खाइए, जब आप उलझन में होते हैं तब आप बाबा का लॉकेट घुमाने लगते हैं।
डैडी नहीं।
बस यूं समझो कि मैं आज तक खून के आंसू पीकर जी रहा हूं।
और वो लड़की जिसके बारे में आप बात कर रहे हैं?
उसे तो मैंने अपनी बेटी की तरह पाला है। शायद भगवान इस नेकी के बदले मेरी बेटी को दुनिया की तमाम खुशियां दे दे।